जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों मैं हूं शिवा और आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian coast guard में निकली भर्ती के बारे में। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो एज ए नाविक है। तो नाविक की जो भर्ती है उसमें तीन ट्रेड्स की भर्ती होनी है, जिसमें नंबर वन ट्रेड्स है आपकी जनरल ड्यूटी, उसके बाद में DOMESTIC BRANCH में है और यांत्रिक, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ट्रेड्स के लिए यहाँ पर दोस्तों भर्ती निकली हुई है और इसके जो भर्ती के online रजिस्ट्रेशन होंगे वो आप 5 जनवरी 2021 से 19 जनवरी 2021 के बीच में कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए इस भर्ती से रिलेटेड पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो छोड़कर कहीं मत जाइएगा। वीडियो के लिए अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों नाविक जनरल ड्यूटी के लिए आपके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो अगर आप नाविक जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई करने के लिए आपको टेन प्लस टू पास होना जरूरी है विद फिजिक्स और मैथ, ठीक है। उसके बाद में नाविक DOMESTIC BRANCH में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्लास 10th पास होना चाहिए ओनली। और अगर नाविक यांत्रिक के लिए आप अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपको class 10th pass from any recognise board और उसके बाद में आपके पास में इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए, जो कि आपके लिए इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड से होना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एज लिमिट की। तो अगर एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों सभी ट्रेड्स के लिए एज लिमिट यहाँ पर सेम ली जा रही है। किसी भी ट्रेड में आप भर्ती के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो 18 साल से 22 साल के बीच में होना अनिवार्य है, ठीक है। फॉर NAVIK GD यांत्रिक के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, मतलब NAVIK GD जनरल ड्यूटी और नाविक यांत्रिक के लिए, तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1 अगस्त 1999 से 31 जुलाई 2003 के बीच में होनी चाहिए। और फॉर NAVIK DB ब्रांच के लिए, मतलब DOMESTIC BRANCH के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1 अक्टूबर 1999 से 30 सितंबर 2003 के बीच में होना अनिवार्य है, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एज लिमिट मैंने आपके लिए बता दी। अभी भी जो भी चीज़ें बची हुई बची हुई हैं मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर वैकेंसीज की क्या डिटेल है, ठीक है। तो नाविक जनरल ड्यूटी के लिए दोस्तों ये जो है इसमें जनरल के लिए 114, ई डब्ल्यू एस के लिए 33, ओ बी सी के लिए 83, एस सी के लिए 23 और एस टी के लिए 7 वैकेंसीज हैं, ठीक है। टोटल NAVIK GD की 260 वैकेंसी। इसी तरह नाविक DOMESTIC BRANCH में 50 वैकेंसी, नाविक यांत्रिक मैकेनिकल में 31, इलेक्ट्रिकल में 7 और इलेक्ट्रॉनिक्स में 10 वैकेंसीज हैं, ठीक है। तो ये होगी दोस्तों आपकी वैकेंसीज की डिटेल। उसके बाद में दोस्तों हम आपके लिए बता दें आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट, जो कि आपका पीएफटी है दोस्तों, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, वो आपका क्या होगा, ठीक है। तो फिजिकल फिटनेस में दोस्तों सबसे पहले आपकी 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जो कि आपके लिए 7 मिनट में कंप्लीट करना जरूरी है। उसके बाद में आपसे 20 उठक बैठक स्क्वाट्स लगवाई जाएंगी और उसके बाद में आपसे 10 पुशअप्स लगवाए जाएंगे। तो फिजिकल में आपका बस इतना सा ही फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, कोई ज़्यादा नहीं है दोस्तों। और उसके बाद में आपकी हाइट और जो भी चीज़ें बची हुई हैं पूरी की पूरी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। हाउ टू अप्लाई, तो हाउ टू अप्लाई में दोस्तों आप इस वेबसाइट पर जाके अगर क्लिक करेंगे तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। आपके जो online रजिस्ट्रेशंस हैं वो 5 जनवरी 2021 से 19 जनवरी 2021 के बीच में होने हैं, ठीक है। तो ये जो ईमेल आईडी वो वेबसाइट है ये है join Indian coast guard dot C D A C dot in, ठीक है। इस वेबसाइट पर जाकर आपके लिए अप्लाई करना है, ठीक है, 5 जनवरी से 19 जनवरी 2021 के बीच में। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपकी टेंटेटिव एग्जाम की डेट दी गई है जिसके लिए आप पढ़ लें, ठीक है। तो NAVIK GD का जो एग्जाम होगा वो मिड और मिड या फिर एंड मार्च में स्टेज वन का, एंड अप्रैल और अर्ली मई में सेकेंड और स्टेज थर्ड और फोर्थ अगस्त 2021 में। इस तरह से NAVIK DB का मार्च 2021 सेकेंड एग्जाम, अप्रैल या मई 2021 और लास्ट एग्जाम अक्टूबर 2021। और यांत्रिक के लिए मार्च, अप्रैल, मई और सेम आपकी जो एग्जाम की डेट है वो दी गई है, ठीक है। यहाँ पर आपका एग्जाम का हो गया। और भी देख लेता हूँ अगर इस वीडियो में आपके लिए कुछ इस भर्ती से रिलेटेड अगर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रह गए हैं तो मैं आपके लिए ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दोस्तों आपका ये है हाइट। तो यहाँ पर जो हाइट है वो 157 सेंटीमीटर ली जा रही है और आपके लिए 5 सेंटीमीटर का जो है वो कंसेशन दिया जाएगा। वो किसके लिए, जो कि डिस्ट्रिक्ट जो कि आसाम, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, गढ़वाल, सिक्किम एंड अंडमान निकोबार आइलैंड के रहने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में आपका जो चेस्ट है दोस्तों शुड बी वेल प्रॉपर, और उसके बाद में आपका जो है वो मिनिमम एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर होना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में आपका वेट है proportionate to height and age plus ten percentage acceptable, मतलब आपकी जो हाइट और एज है उसके हिसाब से आपका जो वेट है प्लस माइनस टेन परसेंट आपका एक्सेप्टेबल है, ठीक है। हियरिंग आपकी नॉर्मल्स। और इसी तरह से दोस्तों ये आपका मेडिकल और फिजिकल का मैंने पूरा आपके लिए बता दिया।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो, ठीक है। और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दिया करो, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो से आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि आप जाकर अभी पाँच जनवरी के बाद में फॉर्म भरेंगे और आपका सिलेक्शन इस भर्ती में हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।